कि ए बी एस का बहुत ही फेमस बुल था बादल, उसका ही सीमन लगाया था, जिसका कि बड़की माई का रिज़ल्ट आपने देखा है। राम के रूप में बहुत प्यारा बछड़ा आया। मेरे ख्याल से एक बहुत ही प्यारी बच्ची को जन्म दिया है साई ने। ये बच्चिया आधा घंटा हो रहा है माँ को ब्याए हुए और ये दूध पीने लग गई। जू आज कौन आया है?
आएगा बेबी।
हाँ बच्ची आई है ना छोटी। राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आपका एक बहुत ही खूबसूरत दिन में। और आप मेरे पीछे देख रहे होंगे दिन खूबसूरत इसलिए है क्योंकि गौ माताओं की संख्या बढ़ते जा रही है हमारे घर में। अब ब्यानी की तैयारियां करने लग गई हैं, जो काफ़ी समय का सूखा था वो अब दूर हो रहा है। पीछे खड़ी है हमारी गौ माता शाही, आपको दिख रही होंगी दूर, वो ब्यानी की तैयारी कर रही हैं। उनको आज हमने घर पे रोका और हमारा रोकना एकदम बिल्कुल सही रहा क्योंकि वो ब्यानी की तैयारी कर रही हैं। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए और देखते हैं आगे क्या-क्या होता है। और ये दोस्तों साही बैठ गई है, काफ़ी देर से परेशान हो रही थी और पानी की थैली भी बाहर आने लग गई है। एक बार पानी की थैली आ जाएगी बाहर तो फिर उसके बाद कुछ ही समय बाद वो बच्चे को जन्म दे देगी। थोड़ा बहुत मैं जूम दिखाने की कोशिश करता हूँ, जूम करके ये देखिए हल्का हल्का खुर दिख रहे हैं। तो अभी मैं यहाँ से हटके फटाफट से सारी व्यवस्था करता हूँ। मसाला तैयार करना पड़ेगा, गर्म पानी और जो भी दाना वगैरह देना होता है वो पूरी तैयारी करते हैं, जो कि परेशानी ना हो उसको। और फटाफट वो जेर भी डाल दे बच्चा आने के बाद। तो अभी यहाँ से हटते हैं, उसको आराम से ब्याने देते हैं। ये दोस्तों मैंने ले लिया कैलब जेल, और ब्याते वक्त परेशानी ना हो, एनर्जी पूरी बनी रहे, कमजोरी महसूस ना हो गाय को, इसलिए हम साई को अभी कैलब जेल पिला देते हैं। कुछ ही समय में ब्या जाएगी तो ये पिलाता हूँ और उसको दोबारा से एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं। तो ये दोस्तों हमने पिला दिया है इसको कैलब जेल और अब वो खड़ी हो गई है। थोड़ा सा परेशान हो गई थी पिलाते वक्त, लेकिन फिर से बैठ जाएगी। वहाँ पे पराल भी डाल दिया है, जहाँ पे वो बैठेगी, जहाँ पे ब्याने लगेगी, वहीं पे हम पराल को डाल देंगे। ये दोस्तों साही ने जन्म दे दिया है, बच्चा अभी पूरा बाहर नहीं आया है, तो थोड़ा सा यहाँ पे मुझे सफाई करनी पड़ेगी क्योंकि यहीं पे गोबर है। ये भी हमने साही को, जो कि ए बी एस का बहुत ही फेमस बुल था बादल, उसका ही सीमन लगाया था, जिसका कि बड़की माई का रिज़ल्ट आपने देखा है। राम के रूप में बहुत प्यारा बछड़ा आया। और अब देखते हैं हमारी शाही गौ माता जिस बच्चे को जन्म दे रही है वो भी बादल का रिज़ल्ट है और वो क्या आता है। और थोड़ा सा बस मुझे हेल्प करनी पड़ेगी कि इसके खुर निकालने पड़ेंगे। हाँ, खुर भी आ गए हैं। और ये मेरे ख्याल से एक बहुत ही प्यारी बच्ची को जन्म दिया है साई ने। यहाँ पे कोई है नहीं, अकेले ही मुझे सारा काम करना पड़ेगा दोस्तों। दाना और भूसा तो थोड़ा बहुत खा लिया साई ने, और अभी तेल और पानी दिया है मैंने उसको, गुनगुना तेल और पानी, गुनगुने पानी में तेल मिला दिया है और साई इसको पी रही है। साई पी ले, फटाफट पी ले। गौरी ने तो मुंह ही नहीं हटाया था, पूरा पी गई थी। पी ले फटाफट, तू ही पी, जल्दी पी, सारा पीना है। ये बैठी है छोटी सी प्यारी सी बच्ची।
बाकी तो सही सारी चीज़ें खा गई है। और ये मसाला दिया था, मसाला भी खा लिया इसने। इसमें गुड़, अजवाइन और मेथी वगैरह सब चीज़ डाली थी तो आराम से खा गई। थोड़ा सा ये है कि इसने जो तेल वाला पानी है वो पूरा नहीं पिया। और ये देखिए दोस्तों एक और कमाल की चीज़ हमारे देसी गौवंश की। ये बछिया आधा घंटा हो रहा है माँ को ब्याए हुए और ये दूध पीने लग गई। बहुत ज़बरदस्त इसके अंदर ये क्वालिटी है कि ये अभी से इसने थन पकड़ लिया और दूध पीने लग गई। तो ये बच्चे बहुत तेज़ होते हैं हमारे देसी गौ माताओं के और बहुत अच्छा है इसके लिए। फर्स्ट जो दूध है ये पी रही है आसानी के साथ।
किनारे लगे हुए
और एक तरफ इसके थोड़ा सा सूजन ज़्यादा है, रात को ये एक तरफ बैठी होगी साई, तो इस तरफ सूजन ज़्यादा आ गई इसके अडर में। कोई नहीं, ये ठीक हो जाएगी। अभी अडर को धो रहे हैं और साफ़ कर रहे हैं।
हाँ मैं तभी तो कल सुबह से कह रही मैं इसको घर लोट दो अब एक दो दिन करके।
मैं कल कह रहा था कि ये ब्याह सकती है, मुझे लग रहा था ना, मतलब मैं वैसे भी कह रहा था कि इसको रोक लो। अब चलते चलते पता नहीं लगता है जो।
लेकिन इस बार नहीं वो हुआ ना इसका भी ज्यादा।
हाँ।
क्योंकि कहाँ इस बार ये तो।
और अब हम पिला रहे हैं बछिया को तेल। तेल पिलाने से इसके अगर जो भी पेट में कीड़े वीड़े होंगे वो भी निकल के बाहर आ जाते हैं गोबर के साथ, और टाइम से इनका पेट खाली हो जाता है। दोस्तों अब एक ही काम बचता है कि इंतज़ार करना, साई जेर कब डालेगी। जेर जिसको कि इंग्लिश में we say placenta, and when placenta comes out then we throw it away. तो इंतज़ार करते हैं अभी जेर के आने का। जैसे ही साई जेर डाल देती है तो मैं फिर जेर को हटा देता हूँ, फिर कोई टेंशन नहीं रहेगी क्योंकि इसमें वेट प्रोटीन होता है। गाय इसको अगर खा लें तो फिर सोचो कि पूरे ब्यात भर वो दूध में नहीं आ सकती, बहुत दिक्कत होती है, लीवर भी ख़राब हो जाता है। तो वेट करते हैं, आ रहा है, बैठी रहेगी तो बहुत जल्दी जेर डाल देगी, बस उसी का इंतज़ार कर रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों ये भी आ गए हैं बच्चे स्कूल से घर, और सत्यम जो कि दिखा रहा है अपनी बॉडी घिसी हुई सी।
मैं तो कोका आ गया। और मेरी आसाई का बेबी।
उज्जू आज कौन आया है? हाँ बच्ची आई है ना छोटी।
हाँ
तो अभी मैं जा रहा हूँ दोस्तों वहीं पे देखने कि अभी जेर उसने डाली कि नहीं डाली। कुछ मुझे लग तो रहा है कि शायद उसने डाली है, तो मैं पहुँचने वाला हूँ वहाँ पे, बस उसके पास। डाली तो है, अब ये देखना है कि पूरी डाली नहीं डाली अभी, अभी शायद पूरी नहीं आई है। आप देख रहे होंगे मेरे पीछे ये। तो वेट करते हैं थोड़ी सी देर और, बस थोड़ा सा देर और बैठेगी तो फिर वो डाल देगी। अभी मैं यहाँ से हट जाता हूँ क्योंकि वो मुझे देख के उठ सकती है। तो ये दोस्तों जस्ट अभी अभी साई ने जेर भी डाल दी है। तो ये एक बहुत बड़ा जो कि टेंशन रहता है कि गाय ब्याह गई, ब्याने के बाद बच्चे को दूध भी पिला दिया, लेकिन जेर जब तक नहीं डालती तब तक बहुत टेंशन रहती। तो जेर डाल दी है साई ने और अब मुझे इसको हटाना है। साई हटाओ हटाओ, पैर हटाओ, पैर हटाओ। इसको यहाँ से हटा देता हूँ क्योंकि ये मुंह में न डाले। ये बहुत ख़तरनाक चीज़ होती है, वेट प्रोटीन होता है इसमें। तो मैं फटाफट इसको हटा के अभी गोबर के अंदर दबा देता हूँ और ध्यान देना पड़ेगा कि कुत्ते ना आए, क्योंकि कुत्ते जहाँ भी आते हैं सूंघ के तो वो खोद के पूरा खाने की सोचते हैं। तो मैं इसको हटा देता हूँ। तो आज साई भी आई है तो उज्जू और परी भी यहीं खाना खा रहे हैं। परी खाना खा लिया? जाओ फिर जाओ। उज्जू फटाफट खाओ बेटा।
गौरी बिगोता और साई का गौरी और साई का बिगोता नहीं बन रहा है।
हाँ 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 भिगोता खीस बनेगा, साई का बनेगा, साई के दूध की हम खीस खाएंगे।
गौरी।
गौरी अभी उसका ट्रीटमेंट चल रहा है बेटा, वो बीमार है ना। तो दोस्तों बहुत ही खुशी का मौका है, हमारे घर में शाही जो हमारी गौ माता है उसने ये चौथी बार बछिया को जन्म दिया है। तो गौरी तो अभी बीमार है, इस बार इसने बछड़े को जन्म दिया और जैसा कि आपको पता होगा वो दूध भी नहीं दे पा रही है। बड़की ने भी इस बार बछड़े को जन्म दिया था, लेकिन शाही अभी भी अपना रिकॉर्ड बरकरार रखे हुए हैं और शाही ने इस बार बहुत प्यारी बछिया को जन्म दिया और बछिया स्वस्थ है, शाही भी स्वस्थ है, जेर भी डाल दी। और अब मैं इसका जो भी मसाले का सामान है वो लेने के लिए मार्केट जा रहा हूँ। मिलूंगा दोस्तों आपसे दूसरे वीडियो में। प्लीज़ आपसे ये रिक्वेस्ट है, आपसे प्यार की उम्मीद है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें और यूं ही हमारे चैनल से जुड़े रहें, यूं ही हमें प्यार करते रहें। राधे राधे, जय गौ माता, जय गोपाल।